सीगल कुम है किसी के प्यार में फाइनली अन्वी तोड़ेगी चुपी आरे वान एपिजोड में देखने को मिलने वाला हो कि फ्रिज में केक और शेक के साथ में मिल जाता है अन्वी के हाथ लव लेटर जो अब लिखा होता है सवी ने इशान के लिए और फोस्ते जार करने क लिए तड़ापने होती लेकिन इशान तो होस्पिडल में जाकी रोना रोती मजराता है हरीनी के सामने लेकिन हरीनी उड़ती नहीं दूसरे तरह देखने को मिलना है कि यहाँ पर सच्चाही बता कर दिल तोड़ते नजर आएगा सवी का इशान कि वो उसके परिवार की का जिम्मेदार है उतना ही इशान भी है और अब तक वो उसे दूखा देते आ रहा था जिसके पास सवी बुरी तरह सभी खर जाती है लेकिन देखने को मिलने वाला है कि अनवी तोड़ेगी चुपी और इशान को बताएगी सच्च कि उसने तो प्रातना कीती भगवान के स सभी को आप हम इशान के लिए खोदोगे और ये परिवार एक अच्छी बहु को खोदेगा सभी ने इस परिवार के लिए जो सब कुछ क्या है न वो इस ऐसे समझके नहीं किया कि वो कुछ यह दिनों की महमाने देखने को मिलता है कि यहां पर सभी के लिए जो सभी ने सभ की को रोगती ने दराएगा